प्रियाक राज में लगी आस्था के सबसे बड़े मेले यानि की माग मेले का आज दूसरा इसनान पर्व है आज मकर संक्रांती का पर्वु मनाया जा रहा है हाला कि कल भी मकर संक्रांती का पर्वु मनाया जाएगा तो ऐसे में इस साल 14 और 15 फरवरी को मकर संक्रान्ती मनाई जा रही है सूरे का मकर राशी में प्रवेश करना मकर संक्रान्ती कहलाता है इसी दिन से सूरे उत्तरायन हो जाते है शास्त्रों में उत्तरायन की अफदी को देवताओं का दिन तथा दक्षनायन को देवताओं की रातिरी कहा जाता है। इस तरह मकर संक्रांती का एक प्रकार से देवताओं का प्रभात काल है। इस दिन इसनान, दान, जब, तप, श्राध और अनुष्ठान आधी का अत्याधिक महत्व है। कहते हैं कि इस अफसर पर किया गया दान सौ गुणा होकर प्राप्त होता है। मकर संक्रांती के दिन गिरत तेल, कंबल, खिचडी, दान का विशेश महत्व है। इसका दान करने वाला संपून भोगों को भोग कर मोक्ष्ट को प्राप्त होता है। मकर संक्रांती के दिन गंगा इसनान तथा गंगा तड़ पर दान की विशेश महिमा है मकर संक्रांती मेला तो सारे विश्व में विख्यात है संगम तड़ पर सुभा से ही लाखों की संख्या में श्रधालू आस्था की डुबकी लगा रहे हैं और मा गंगा से ये प्रात्ना कर रहे हैं कि सभी के परिवार में शान्ती बनी रहे और किसी को भी कोई कस्ट ना हो आज दिन का विशेश महत्व है इसलिए लोगों को गंगा इसनान करने के बाद दान और गरीबों को मदद करना जरूरी है है तो माहिने जो है शूर्मकर राशी में तर वेस्सक्राह प्रजाते हैं अपने आप आ절 प्रियार में सभी देवी डेवता आते हैं, देश सोँ लोग अश्नान के लिए आते हैं चाओदा पंदरा दो दिन जो है मकर संक्रांती का पर्व जो है मनाया जाएगा लोग यहां दान पुर्वजों के उधार के लिए यहां पर गंगा श्नान करते हैं जैसे गंगा मा को मोक्ष दायनी कहा गया है तो जो भी यहां पर गंगा श्नान करते हैं उनको पूर्वजों क को मोख्ष होता है और पुनदाई जो है फलदाई होता है लोग गंगा में अस्नान करते हैं अपने सभी पापों को जो है यहां पर जला कर भस्म करते हैं और आचार राजकमान तुझारी कि ऐबनान करना चाहते हैं और हम कंदान करना चाहते हैं कर्यों के घृप घृट ऑछ और है एक हसे और आकर की मवेश्था यहाँ अच्छी है जल्डों कुछे शंपूरी महत्त हैएक यहां आकर क्या स्लान करना और आपил एक अपने आंपने बच्चों के सुख सांति मांगे और अपने घर परिवार करना यहां पुल्चोल सुख शांति से अच्छे से रहें ऑर जो कि तरूप में मागना था वो हम इस पश्ट है कि गंगा यमुन और सरस्वती के संगम पर तीर्थ राज प्रियाग में मकर संक्रांती पर्व के दिन सभी देवी देवता अपना स्वरूप बदल कर इसनान के लिए आते हैं यही वज़ा है कि मकर संक्रांती के दिन इसनान करना अत्यंत पुन्यों को एक साथ प्राप्त करने की समान माना जाता है मकर संक्रान्ती के पर्व पर प्र्याग के संगमिस्थल प्रतिवर्ष लगभग एक मास तक मागमीला लगता है, जहां भक्त गंड कल्प वास भी करते हैं, बारा वर्ष में एक बार कुम्ब मेला लगता है, यह भी लगभग एक महीने तक रहता है, मकर संक्रान्ती पर्व प् में सूरक की कक्षा का परिवर्तन होता है उसे संक्रांती कहा जाता है धर्म ग्रंतों में इस नान को पुन्य जनक के साथ साथ स्वास्ते की द्रिष्टी से भी लाबदायक माना गया है प्रियागराज से सैयद आकि ब्रजा की रिपोर्ट